हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टू राजन चोदर वोलोग हमें आसा है कि आप लोग जरूर ठीक होंगे बॉर्डर एक ऐसी लखी जो कि दोर मूलकों या देशों को अलग करती है जिनकी सुरक्षा के लिए हर देश अपने अपने सेना को तैनात करती है ताकि किसी दूसरे देश के लोग उनके देश में गुस्वेट ना करें और उनके देश में कुछ गलत ना करें कुछ बॉर्डर तो सरकों से सुरू होकर सरकों पर खतम हो जाते हैं और कुछ ऐसे भी हैं जिनके बीच नदिया या खाई का फासला है दुनिया में कुछ बॉडर तो ऐसे भी है जहां कोई भी बीवाद नहीं हुआ है पर कुछ बॉडर तो ऐसे हैं जहां हर समय बीवाद बना रहता है जहां पर हर रोज हावाजारो जाने जाती है जहां जाना अपने मौत को दावत देना होगा तो दोतों आज किस वीडियो में हम जानेंगे दुनिया का कुछ सब्सक्तानाक बॉर्डर या सीमाओं के बारे में जहां आप पर जाना खत्रे से खाली नहीं होगा सो फ्रेंड इस लिश्ट के नमबर वन पर आता है भारत और पाकिस्तान बॉर्डर दो परवानुद राष्ट भारत और पाकिस्तान जो की लगबाद 2900 किलिमेटर की सीमा को साजा करते हैं और यहां का मौसम भी अपने चरम पर रता है इन दोनों देशों के बीच सीमा विवाद ब्रिटी राज से आजादी मिलने के बाद 1947 के विवाजन के बाद सुरू हुआ था जो आज भी बरकरार है बिभाजन के बाद दोनों देशों ने तीन बार घातक यूद कियें जिसमें तीनों बार पाकितान के करारी हार हुई थी बिविन इलाकों और प्रचलित शेतरों के कारण यह दुनिया का सबसे खतरनाक सिमाओं में से एक है इन दुनों देशों की बीच की सीमा दुनिया के कमात्र सीमा है जो की अंत्रिस से भी दिखता है क्योंकि भारत सरकार द्वारा डिनलाग फलटलाइट लगाए गए हैं जो की राद को भी इसपट रूप से दिखते हैं जो कि इसे दुनिया का सबसे खतरनाक और बेहतरिन सीमा भी बनाता है। उतर कोरिया और दशिट कोरिया के बीच की सीमाएं लगबग 250 किलिमीटर लंबी है। इस छेतर को DMJ या कोरियाई डिमिनिटराइज जोन की रूप में भी जाना जाता है। ये सीमा 1903 में उतरी कोरिया, चीन और सयुक्त राष्ट के बीच समझोते द्वारा 27 किया गया था। आपको जान का हैरानी होगी कि इन दोनों देश की सीमाएं पर लगबग 200,000,000 सैनिक हैं जोकि इनकी सीमाओं को 4 तरप से घेर हुए हैं जोकि दुनिया के में एक मातर हैं। इन दोनों देशों के बीज की सिमा सांती वरता और बाचित के लिए एक बफर की रूप में कारेरत है इनकी सिमाओं पर आए दिन विवाद होते रहते हैं जो 60 अल अरब नदिक के टूर्की तर्ट पर है। इस सिमा के परिभाजित किये हुए लगबस सेक्ड़ो वर्स हो गए हैं। लेकिन इस छेतर में विशेस रूप से नदिक की उपयूग के लेकर बिवाद चल रहा है। 1980 में इराक ने इरान पर आवेद रूप से इनकी चेतर पर कबज़ा करने और मिशाइल का सुबारम करने का रूप लगाया था। इसके साथ आठ साल के बाद दोनों देशों ने स्वयक्तराश्ट समाधान पर हश्टाशर किये फिर भी इनकी सिमा पर आए दिन बिवाद और ल क्लिमेटर की है यह सिमा कंक्रीट से भरी हुई दस पीट की उचाई पर बनी एक सन रचना है इसको दो जातीन में आंतंगवाद और गुफेट को रोकने के लिए बनाया गया था सौधी अरब में तसकरी वाले हतियार अलकायदा के आंतंगवादी और आर्थिक सरनराथियो में विरिद्धी देखी गई जिसके सरकार को बॉर्डर बनाने का प्रेडित किया यमन ने इसका बिरोद किया और कहा कि यह सिमा चरवाहों के अधिकारों का उलंगन है मार्स 2015 में दोनों देशों के बीच अधिकारी के तोर पर यूद चल रहा है जो कि इन दोनों देशों क कि सिमाओं को दुनिया का सबसक्तानाग सिमाओं या बॉर्डर बनाते हैं इन दोनों देशों के बीच में 2015 से बहुत बड़ा वीवाज चल रहा है और आज तक लड़ाई चली रही है इस लिश्क नमर फाइब पर आता है पाकिस्तान और अफगानिस्तान बॉर्डर जो की आज की समय में तालिबान हो गया है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सिमा को तूरंड लाइन कहा जाता है और पंदरों सो दस मिल तक फैली हुई है दोनों देशों में अतां घुचि ओमई को भी वाज़न के त now करती है इस वि हाजन के कारण ही सिमाओं कि में भीवाद है एध्यासी रूप से अफगानक ने अभ पाकिस्तान को पास्तून चेतरों में घेरा लगाने में ने रोख दिया है इसकी कारण के वाज़े से आए दिन यहां पर विवाद होता रहता है जो कि इसे दुनिया का सब्सक्राइब कर लाइक करें और अपन दोस्तों सब्सक्राइब करें दोस्तों फिर से मुलाकातों कि ऐसे सब्सक्राइब दोस्तों का दिल सखने वाद